दर्शकों नमस्कार, मैं हूं रूपा पंडित। आप सभी दर्शकों का कारगिल विजय दिन के अमृत महोत्सव भारत इस कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत है। दर्शकों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत के जाबाज सैनिकों ने अपने प्राण का बलिदान देकर अनेक कठिनाइयों का सामना करते हुए पाकिस्तान और उग्रवादियों से आखिरी सांस तक लड़ते रहे, तब कहीं जाकर हमारे देश ने कारगिल पर विजय हासिल की। कारगिल में तिरंगा झंडा फहराया, लेकिन इस कारगिल युद्ध में 527 जवानों ने देश की रक्षा करते हुए शहीद हुए, तो वहीं एक जवान घायल भी हो चुके थे। ऐसी विकट परिस्थितियों में भी आखिरी सांस तक हमारे जवान दिन रात लड़ते रहे। आखिरकार दुश्मनों के दांत खट्टे करते हुए कारगिल युद्ध में विजय मिलाया। देश के प्रति अपनी शहादत देने वाले ऐसे वीरों के लिए शहर की भोसला मिलिट्री स्कूल के तमाम पदाधिकारी और सैकड़ों रामदंडी इन्होंने देशपांडे सभागृह के प्रांगण में देश के शहीदों को अभिवादन किया। पेश है हमारे संवाददाता संजय मीरे इनकी कारगिल दिवस पर ये स्पेशल स्टोरी। दिल दिया है जान भी देंगे ए वतन तेरे लिए। आइए देखते हैं। हम सभी कारगिल विजय दिवस की तेईसवीं श्री गौरवशाली वर्षगांठ मनाने के लिए आज एकत्रित हुए हैं। पाकिस्तान के साथ हमारे चार युद्ध हुए। पहला युद्ध उन्नीस से 48 में, दूसरा 1965 में और तीसरा 1971 में और चौथा 1999 का कारगिल युद्ध। और हर युद्ध में हम विजेता बनकर उभरे। कारगिल युद्ध की अगर बात करें तो पहले ये जानना होगा कि इस इलाके की चौकियां ठंड के दिनों में खाली कर दी जाती थी। इसी बात का फायदा उठाकर पाकिस्तान ने अपनी सेना को उग्रवादियों की पोशाक पहनाकर इन इलाकों में भेजा और उन लोगों ने हमारे 200 स्क्वायर किलोमीटर के इलाके पर अपना कब्जा जमा लिया। ये लोग पूरी तैयारी के साथ कई महीनों का राशन एवं हथियार भी साथ लेकर आए थे। इन लोगों के आने की भनक जब एक चरवाहे के माध्यम से भारतीय सेना को लगी तो और जानकारी प्राप्त करने के लिए सेना ने 3 मई 1999 को कैप्टन सौरभ कालिया के नेतृत्व में एक पेट्रोलिंग दस्ता भेजा, लेकिन पाकिस्तानी सेना ने बड़ी ही निर्दयता के साथ कैप्टन सौरभ कालिया और उनके पांच साथियों की हत्या कर दी और उनके शत विशत शव भारतीय सेना को सौंप दिए। आखिरकार 26 मई 1999 से भारतीय सेना ने पाकिस्तानी सेना पर आक्रमण शुरू कर दिया। पहली सफलता भारत को 9 जून को मिली, जिस मुहिम का नेतृत्व मेजर सोनम वांगचुक ने किया और तब से चोर बाटला सब सेक्टर के उस भाग को सोनम वैली के नाम से पुकारा जाने लगा।
16 दिन के भीषण युद्ध के बाद 29 जून को भारतीय सेना ने तोलोलिंग की पहली पहाड़ी पर भी अपना कब्जा जमा लिया और अब बारी थी टाइगर हिल की, जिस पर 4 जुलाई की सुबह भारतीय सेना ने अपना परचम लहरा दिया। एक के बाद एक चौकियों पर कब्जा करते हुए भारतीय सेना ने आखिरकार 7 जुलाई 1999 को पूरे इलाके से पाकिस्तानी सेना को खदेड़ दिया। 14 जुलाई 1999 को तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने ऑपरेशन विजय को, जो कि इस पूरे युद्ध का घोष वाक्य था, सफल कर दिया। देश भर में खुशी की लहर दौड़ गई। हर कोई भारतीय सैनिकों की वीरता से अभिभूत था। भारतीय सेना यही नहीं रुकी और आखिरकार 26 जुलाई को पूरा कारगिल प्रदेश दोबारा भारत के कब्जे में आ गया। देश के लिए यह बहुत ही गौरवशाली क्षण था।
आज चिन्मय पंडित सर इस समय डीसीपी हमारे साथ में, उनसे जानना चाहेंगे कारगिल दिवस स्कूल के पंडित साहब ये बताइए आज आप यहाँ पे कैसा महसूस कर रहे हो, क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल, आज कारगिल विजय दिवस है। अ, कारगिल जो युद्ध हुआ था उसकी तेईस तेईसवीं वर्षगांठ है। ये सबके लिए एक बहुत ही पावन अवसर है और ख़ासकर भोसला मिलिट्री स्कूल nagpur की तरफ से यहाँ पे जो आयोजन किया गया है उसमें मुझे एज अ गेस्ट बुलाया गया है। इसके लिए मैं बहुत ही गर्व महसूस करता हूँ क्योंकि मैं खुद भोसला मिलिट्री भोसला मिलिट्री स्कूल नासिक का विद्यार्थी रहा हूँ। मैं पाँचवीं से दसवीं कक्षा तक भोसला मिलिट्री स्कूल नासिक में पढ़ा हुआ हूँ। यहाँ विद्यार्थी को विद्यार्थी नहीं कहा जाता बल्कि उसे रामदंडी कहा जाता है, तो मैं भी एक रामदंडी हूँ और मुझे यहाँ पर आके बहुत ही गर्व महसूस हुआ। भोसला मिलिट्री स्कूल के जो कमांडेंट साहब है कर्नल भंडारी साहब और उनकी पूरी सी एच एम ई सोसाइटी की जितनी भी मैनेजिंग बॉडी है उनकी तरफ से इतना अच्छा आयोजन किया गया है और जो विद्यार्थी हैं रामदंडी है उन्होंने भी इतना बढ़िया अभी प्रदर्शन यहाँ पे दिखाया, परेड है, टर्नआउट है, तो बहुत ही अच्छा लगा। इससे बढ़िया जो जिन जवानों ने अपनी जान इस देश के लिए न्यौछावर की है, इससे बढ़िया उनके लिए श्रद्धांजलि मुझे लगता है नहीं हो सकती।
सर, तमाम अभिभावक आपको गौर से देख भी रहे, सुन भी रहे हैं। पंडित साहब, ऐसे कुछ अभिभावक हैं जो अपने बच्चों को रामदंडी या और जवान बनाना चाहते हैं, उनके लिए क्या मार्गदर्शन करना चाहोगे?
इनके लिए मैं यही मार्गदर्शन करना चाहता हूँ कि जैसे भोसला मिलिट्री स्कूल में मैं खुद भी पढ़ा हूँ, यहाँ पर एक विद्यार्थी जब आता है तो बिल्कुल जो कहते हैं ना कि रॉ होता है, क्ले की तरह होता है, और इसको यहाँ पर बिल्कुल तराशा जाके उसे एक अच्छी मूर्ति में इसको ये लोग जो सारे शिक्षकगण हैं, सब लोग उसको एक मूर्ति बनाते हैं और आगे जाके वो लाइफ में चाहे फौज में जाए, चाहे पुलिस में जाए, चाहे प्रशासन में जाए, चाहे किसी भी फील्ड में चले जाए, वहाँ पे वो अच्छी तरह से कार्य कर सकता है, एक राष्ट्रभक्ति की भावना के साथ में कार्य कर सकता है, ऐसा मुझे विश्वास लगता है।
थैंक यू वेरी मच. तो आप थे डीसीपी चिन्मय पंडित साहब, जिन्होंने बताया कि किस तरह का यह महत्व होता है। अभी कुछ रामदंडी के नाम से जिन जवानों को जाना जाता है, जो जवान बनने जाते हैं, वो भी वहाँ पे हमारे बीसीएन का इंतज़ार कर रहे हैं। आइए उनके साथ भी हम बात करते हैं। आइए।
भारतीय सेना के लिए यह उल्लास और जश्न का अवसर था, पर साथ ही उसे इसकी बहुत बड़ी कीमत भी चुकानी पड़ी। हमारे कई सैनिक जिनकी औसत आयु सिर्फ 18 से 28 साल की थी, लड़ाई में वीर गति को प्राप्त हुए। भारतीय सेना ने इस युद्ध में चार परमवीर चक्र छह, महावीर चक्र 30, वीर चक्र और 270 सेना मेडल प्राप्त किए, जिनमें से 145 पदक मरणोपरांत थे। अपने नाम, नमक और निशान की रक्षा करने के लिए हमारे वीर सैनिकों ने अपने जानों की बाजी लगा दी। प्रिय क्रेडिट 18 से 28 साल के ये जवान अब हमारा बीता हुआ कल थे, आप हमारा आने वाला कल हो। हम चाहते हैं कि उनकी छवि, उनका जोश, उनका जुनून आप में रच बस जाए और जब देश के लिए कुछ कर गुजरने का वक्त आए तो आप न रुके और न पीछे हटे, बस देश पर अपने प्राणों का निछावर करने को तैयार रहे। देश आपसे यही अपेक्षा करता है।
दर्शकों नमस्कार, इस समय में बीसीएन की टीम वसंतराव देशपांडे सभागृह के प्रांगण में, जहां पे भोसला मिलिट्री स्कूल के ओर से कारगिल दिन मनाया जा रहा है और आज यहां पे तमाम तमाम ऐसे, अ, जवान यहां पे मौजूद है, कुछ कमांडेंट यहां पे मौजूद है। तो आइए हम उन तमाम अफसर से बात करते हैं। इस समय में हमारे साथ में, अ, भंडारी जी है, उनसे हम जानना चाहेंगे। भंडारी साहब, ये बताएं कि जिस तरह से आज ये कामकाज जो चल रहा है और कारगिल दिन जो मनाया जा रहा है, बड़ी संख्या में यहाँ पे स्टूडेंट आए हुए, उनके अभिभावक पेरेंट्स भी आए हुए हैं, किस तरह का ये कार्यक्रम होने जा रहा है और क्या कहना चाहोगे आप?
देखिए, <clears throat> भोसला मिलिट्री स्कूल पिछले 20 साल से जब से ये कारगिल हुआ है तब से लेके आज तक ये कारगिल विजय दिवस मनाती आ रही है। इसके दो मुख्य कारण हैं। एक तो अपने बच्चों के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं उनके अंदर वो, वो देशभक्ति की एक स्पिरिट जागृत करना, और दूसरा ताकि आवाम को भी पता चले, क्योंकि आवाम भूल जाता है कि हमारे, इन्होंने जो शहादत दी है हमारे, हमारे जवानों ने, ये किस प्रकार की शहादत है, ये भूल जाता है। तो उनको हर साल दर साल हम इस, इस माध्यम के ज़रिए याद दिलाते रहते हैं। इसमें हम लोग तकरीबन एक रूट मार्च निकालते हैं और वो रूट मार्च 4 किलोमीटर का होता है जो nagpur की सिटीज़ के थ्रू यहाँ आता है। और उसके बाद यहाँ आने के बाद में हम लोग सबसे पहले रीथ ले करते हैं, यानी कि अपने अमर योद्धा पे उनको श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। फिर हमारे जो चीफ गेस्ट आते हैं वो सबसे पहले उनको सम्मान गार्ड दिया जाता है, वो सम्मान गार्ड इंस्पेक्ट करते हैं और उसके बाद वो रीथ लिंक करते हैं।
और उसके बाद फिर हम लोग फॉर्मल फंक्शन के लिए वहाँ चले जाते हैं। तो ये हमारा प्रोग्राम का इस प्रकार से हम इसको सेलिब्रेट करते हैं। जय हिंद।
बिल्कुल बिल्कुल, जय हिंद। दिलीप चौहान साहब भी हमारे साथ में, सर क्या कहना चाहोगे?
ये हम 2000 से ये मनाते हैं। ये रूट मार्च हम लोग इसलिए निकालते हैं कि सो that पूरे लोगों को, जनता को ये पता चले कि कारगिल की जो शहादत अपने जवानों ने दी उसका महत्व उनको हर वक्त याद आते रहे, उसलिए हम लोग ये करते हैं। और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, कैडेट्स हैं रामदंडी, उनको भी ये आ, उनके मन में भी देश प्रेम की भावना जागे, इसके लिए हम लोग ये प्रोग्राम भी 2000 साल से कर रहे हैं, 2000 से। मैं secretary Bhosla military school Nagpur, C H M S society Nagpur.
स्वर्गीय धर्मवीर डॉक्टर बालकृष्ण शिवराम पंत मुंजे ब्रिटिश काल में एक उच्च कोटि के विचारक थे। सेना का भारतीयकरण हो, उसके साथ ही भारतीय युवाओं को सैनिकी प्रशिक्षण प्राप्त हो सके, इसी उद्देश्य से डॉक्टर मुंजे जी ने वर्ष 1935 में central Hindu military education society का निर्माण किया। इसी सोसाइटी के अंतर्गत उन्नीस सौ छियानवे में महाराष्ट्र सरकार के हर जिले में एक सैनिक स्कूल इस विशेष योजना के अंतर्गत भोसला मिलिट्री स्कूल nagpur का निर्माण किया गया। भोसला मिलिट्री स्कूल nagpur का एक सैनिकी प्रशिक्षण देने वाली निवासी स्कूल है। स्कूल ने अपने आप को प्रस्तावित करते हुए महाराष्ट्र तथा मध्य भारत में एक विशिष्ट स्थान प्राप्त किया है। स्कूल का कैंपस nagpur शहर से 16 किलोमीटर की दूरी पर चक्की खापा ग्राम के समीप पंचवटी परिसर में 30 एकड़ की भूमि पर स्थापित है। आज की स्थिति में इस स्कूल कैंपस में एक भव्य स्कूल भवन, डॉक्टर मुंजे भवन, गुरु गोविंद सिंह भवन तथा तानाजी भवन के नाम से तीन सेंट्रली एयर कूल्ड छात्रावास, 1000 छात्र एक साथ भोजन कर सके ऐसे state of art Kanhoji Agre cadets mess का निर्माण किया गया है। साथ ही सशक्त घोड़ों सहित अस्तबल, व्यवस्थापन भवन, parade ground, riding track, obstacle training area, firing range तथा 50 मीटर और 21 मीटर का ओलंपिक स्तर का स्विमिंग पूल, इसके साथ ही आवश्यक सभी व्यवस्थाएं यहाँ पर निर्माण की गई हैं। स्कूल के विद्यार्थियों ने अनेक सफलता भी अर्जित की है, जिसमें गणतंत्र दिवस परेड, एनसीसी, स्पोर्ट्स इवेंट, विभागीय, राज्य एवं राष्ट्रीय स्तर पर, इसके साथ ही शैक्षणिक, जिसमें बोर्ड 10वीं एवं 12वीं परीक्षाओं में गुणवत्तापूर्वक 100% परिणाम शामिल है, जिससे ये स्पष्ट होता है कि शालेय व्यवस्थापन समिति ने उन्हें उत्कृष्ट शैक्षणिक एवं भौतिक संसाधन उपलब्ध कराए हैं।
हमारे साथ में रामदंडी के, के नाम से जिन्हें जाना जाता है, ऐसे जवान हमारे साथ में, आइए उनसे जानना चाहेंगे आखिर वे क्या चाहते हैं। आ, क्या नाम है आपका, क्या कहना चाहोगे?
मैं अपने देश के लिए कुछ कहना चाहूँगा कि हम देश के लिए मर मिटने के लिए हर हर वक्त रेडी है।
हम देश के देश के भविष्य के लिए हम कभी भी आगे आ सकते हैं और देश पे कोई भी हानि आए तो हम उसे सहयोग कर सकते हैं और उसमें बलबूते हम दे सकते हैं अपनी।
Uh, so the reason behind the training is that uh, we are the youths, uh, we are the future of the nation, and so be, uh, being the future of the nation, we must be ready f- in uh, for war at any time, anywhere, anytime. So uh, the motto behind our training is that we should, we should, uh, we should be proud of being Indian, and uh, uh, we should know how our uh, soldiers uh, works, how defend, uh, how he defends our country, and this is the reason why we uh, we opt for the military training in the school. Jai Hind.
जय हिंद। चाहे कापगते हो, चाहे जॉय हो, चाहे सोनी हो या चाहे आष्टनकर हो या ऐसे कई रामदंडी हो, इन्होंने यही बताया कि जब जब देश पे कोई तिरछी नज़र डालेगा तो उसकी आँखें निकाल लेंगे। देश के ऊपर भी यदि जब भी कोई हमला होगा तो सबसे पहले सीना तान के बॉर्डर पे हम जाएँगे, यदि हमें चांस मिलता है तो। अपने देश की रक्षा के लिए, अपने देश को प्यार करने वाले ऐसे कई रामदंडी है और घर में बैसे, बैठे ऐसे कई बच्चे हैं, उनके अभिभावक है जो अपने बच्चों को एक जवान बनाना चाहते हैं। अगर देश की सेवा करने के लिए जवान बनाना चाहते हो तो सबसे पहले उनमें डिसिप्लिन होना चाहिए और उन्हें अच्छी शिक्षा का ज्ञान लेने के लिए ऐसे भोसला मिलिट्री स्कूल या अन्य जो भी आर्मी की जो संस्था है उनमें दाखिला देना चाहिए, क्योंकि देश की रक्षा ये सर्वोपरि जो है।
भोसला मिलिट्री स्कूल nagpur के पूर्व छात्र भारतीय सशस्त्र बल, भारतीय अर्धसैनिक बल, भारतीय प्रशासनिक सेवा, डॉक्टर, इंजीनियर आदि के विभिन्न क्षेत्रों में आज उच्च पदों पर कार्यरत हैं।
कारगिल का युद्ध हुआ था, कारगिल का युद्ध आखिरकार हिंदुस्तान ने जीत लिया था, लेकिन यह कारगिल का युद्ध जीतने के लिए तकरीबन इस देश के 500 नौजवानों को अपनी, अपना बलिदान देना पड़ा, तो वहीं 1400 जवान घायल हुए थे। बावजूद इसके दुश्मनों पे टूट पड़े थे और आखिरकार कारगिल युद्ध को जीत लिया गया था। आज जो आज हमारे बीच नहीं है, जो अपने देश के लिए जिन्होंने बलिदान दिया है, शहीद हुए हैं, ऐसे शहीदों की शहादत को याद करने के लिए देशपांडे सभागृह के प्रांगण में यहाँ पे बड़े पैमाने पे कई भोसला मिलिट्री स्कूल के नौजवान बच्चे, कैडेट सभी लोग आए, बड़ी संख्या में अभिभावक आए हैं। और जिस तरह से ये जो अमर जवान का एक स्तंभ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे लोग आकर अभिवादन करते हुए नजर आ रहे हैं। जब जब इस देश पे किसी ने तिरछी आंख करके देखने का प्रयास किया तो दुश्मनों के दांत खट्टे करने का काम भी इस देश के नौजवान ने किया। और ऐसे ही नौजवान पूरे देश से तैयार होने के लिए nagpur में भी प्रहार संगठना के माध्यम से, भोसला मिलिट्री स्कूल के माध्यम से ये पहल की गई है। निश्चित तौर पर जब भी कभी युद्ध होगा तो इस देश का, इस शहर का, इस जिले का, हर उस कस्बे से एक एक जवान तैयार होके अपने भारत माँ की रक्षा के लिए सरहद पर लड़ते हुए नजर आएगा और अपने भारत की जीत का परचम हर हाल में प्राप्त करने के लिए, उसको मिला देने के लिए अपनी जान की बाजी भी लगा देगा, क्योंकि ये देश उन नौजवान जांबाजों का है। उनके लिए हम यही कहते हैं कि हिमालय की है पुकार, बहादुरों बड़े चलो, बड़े चलो, बड़े चलो, आगे सबसे हो चलो। देशपांडे सभागृह के प्रांगण से अमर जवान इस प्रतिमा से कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ संजय मीरे, BCN news, nagpur।